हेलो स्टूडेंट्स, सो आज के इस लेक्चर में हम लोग पढ़ने जा रहे हैं dot product of two vectors. So product की जब बात हो रही है, इसका मतलब हम लोग बात कर रहे हैं मल्टीप्लिकेशन ऑफ वेक्टर्स का। सो मल्टीप्लिकेशन ऑफ वेक्टर्स की अगर बात करें तो हम लोग पाएंगे कि तीन तरह का वेक्टर मल्टीप्लिकेशन हम लोग मेनली पाते हैं। पहला जो है that is multiplication with a number, जिसको हम लोग कहते हैं multiplication of vector with a constant और स्केलर। इसके अलावा जो दूसरा है that is called dot product. इसमें क्या होता है, दो अलग-अलग वेक्टर का एक मल्टीप्लिकेशन होता है, एक पर्टिकुलर टाइप से वो डिफाइन होता है, जो आज के लेक्चर में हम लोग पढ़ेंगे। इसके अलावा तीसरा होता है क्रॉस प्रोडक्ट, जो अगले लेक्चर में हम लोग पढ़ेंगे। सो, थोड़ा सा मैं रिवाइज कर देता हूं कि multiplication of vector with a number या स्केलर ये क्या होता है। सो, जैसे मान लीजिए आपके पास कोई भी वेक्टर है, लेट अस से वेक्टर ए, और इसे अगर हम लोग मल्टीप्लाई करेंगे लेट अस से 5, जो कि एक नंबर है, तो ये क्या हो जाएगा, जो भी एक वेक्टर होगा, मान लीजिए ये एक वेक्टर है वेक्टर ए, तो फाइव ए क्या हो जाएगा, 5 टाइम्स ऑफ वेक्टर ए हो जाएगा, और उसकी जो डायरेक्शन रहेगी वो सेम रहेगी। सो ये होता है multiplication of vector with a number और स्केलर। इसका एग्जांपल है, लेट अस से आपके पास कोई वेलोसिटी वेक्टर है और उसे अगर आप मास से मल्टीप्लाई करेंगे तो आपको मोमेंटम मिल जाता है। तो मास एक स्केलर क्वांटिटी है, तो आप देखेंगे जो, जो ये मोमेंटम आएगा उसकी डायरेक्शन वो सेम डायरेक्शन रहेगी जो वेलोसिटी की डायरेक्शन है, और जितना ज़्यादा मास होगा ऑब्जेक्ट का उससे ये वेलोसिटी जो है वो मल्टीप्लाई हो जाएगा। सो इस तरह से हम लोग करते हैं multiplication of a vector with a number. ये काफ़ी सिंपल होता है। अब आज हम लोग पढ़ने वाले हैं dot product of two vectors. So dot product में अगर हम लोग बात करें तो मान लीजिए हमारे पास दो वेक्टर गिवन है, लेट अस से वेक्टर ए और वेक्टर बी, और हमें पूछा जाए कि भाई what will be the dot product of these two vectors. तो हम लोग सीधे पॉइंट पे आते हैं कि ये जो डॉट प्रोडक्ट है ए डॉट बी, इसे इस तरह से लिखा जाता है कि ये हो गया वेक्टर ए वेक्टर बी और बीच में ये डॉट बना दिया जाता है। So dot product directly defined होता है कि भाई सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, इस ए वेक्टर को उस बी वाले वेक्टर, दोनों वेक्टर के टेल को ज्वाइन कर देंगे, और यहाँ पर जो एंगल बनेगा ए और बी के बीच में, लेट अस से वो एंगल है थीटा। सो डॉट प्रोडक्ट सीधे सीधे डिफाइन हो जाता है A into B into cos theta. यहाँ पर ये जो ए लिखा है ये है मैग्नीट्यूड ऑफ ए, जिसे यहाँ पर हम लोग लेंथ बोलते हैं इस वेक्टर का, उसी तरह से यह है मैग्नीट्यूड ऑफ बी जिसे हम लोग बोलते हैं लेंथ ऑफ बी, और कॉस ऑफ थीटा जहां पर थीटा है ए और बी के बीच का एंगल। सो मान लीजिए हमारे पास दो वेक्टर हैं, लेट अस से वेक्टर ए जो है वो है मान लीजिए फोर यूनिट का, वेक्टर बी है लेट अस से फाइव यूनिट का, और मान लीजिए थीटा जो है वो 60 डिग्री है, तो इस केस में जो ए डॉट बी हो जाएगा, ए डॉट बी इस पर्टिकुलर केस में ये हो जाएगा, देखिए फोर इंटू ये हो जाएगी इसकी length five that into cos of sixty, so ये हो जाएगा four into five into cos sixty is one by two, so this will become ten. So ये इसका आंसर हो जाएगा ए डॉट बी। अगर ए फोर है, बी फाइव है और दोनों के बीच का एंगल अगर सिक्सटी डिग्री है, सो ए डॉट बी हो जाएगा टेन। इसके अलावा देखिए ए डॉट बी जो है ये दो वेक्टर्स हैं जिनका डॉट प्रोडक्ट हो रहा है ए और बी का, लेकिन ये जो राइट साइड में जो क्वांटिटी आ रही है ये स्केलर है, मतलब जो दो वेक्टर्स हैं उनका डॉट प्रोडक्ट हमेशा एक स्केलर क्वांटिटी देता है, ये वेक्टर क्वांटिटी नहीं होती है। बाद में हम लोग देखेंगे कि जब क्रॉस प्रोडक्ट होता है दो वेक्टर्स का तो वहां पर जो रिजल्टेंट आता है वो आ, एक वेक्टर क्वांटिटी होती है। दूसरी चीज अगर हम लोग देखें कि ए डॉट बी और बी डॉट ए दोनों सेम होगा, हमें ध्यान रखना है कि ए डॉट बी बराबर बी डॉट ए होता है, तो ये भी एक प्रॉपर्टी है जो डॉट प्रोडक्ट में फॉलो होती है। आगे बढ़ते हैं और अब हम लोग देखते हैं कुछ पर्टिकुलर केसेस जो हमें डॉट प्रोडक्ट में देखने को मिलते हैं। सो केस वन, मान लीजिए ये जो दोनों वेक्टर हैं ए और बी, इनके बीच का एंगल जो थीटा है अगर वो जीरो डिग्री हो जाए तो उस केस में जो कॉस थीटा हो जाएगा वो हो जाएगा वन, और उस केस में जो डॉट प्रोडक्ट हम लोग डिफाइन कर पाएंगे ए डॉट बी वो हो जाएगा A into B into cos theta, तो कॉस थीटा वन हो जाएगा, तो ए डॉट बी सिंपली क्या हो जाएगा ए इंटू बी। इसी तरह से तो ये जो वेक्टर हुआ ये दोनों वेक्टर क्या हो जाएंगे पैरेलल वेक्टर्स। तो मान लीजिए आपके पास दो वेक्टर हैं लेट से फाइव और फोर यूनिट लेंथ के, और उनके बीच का एंगल अगर जीरो है तो ये सीधा फाइव इंटू फोर ट्वेंटी हो जाएगा। इसी तरह से दूसरा केस लेते हैं, मान लीजिए ये जो थीटा है ये 90 डिग्री है, ऐसे वेक्टर्स को हम लोग बोलते हैं ऑर्थोगोनल वेक्टर्स। सो ऐसे अगर वेक्टर्स हैं हमारे पास तो इस केस में कॉस थीटा क्या हो जाएगा, कॉस थीटा हो जाएगा जीरो, कॉस 90 हो जाएगा जीरो। तो इस केस में जो ए डॉट बी हो जाएगा ये सीधा हो जाएगा जीरो, क्योंकि ये क्या होता है A into B into cos theta, तो कॉस थीटा जीरो होने से ए डॉट बी सीधे सीधे जीरो हो जाएगा। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी बन जाता है जो आगे हम लोग देखेंगे, ये काफी बार यूज होता है और इस पे बेस्ड क्वेश्चन काफी बार पूछे जाते हैं। इसके अलावा केस थ्री, मान लीजिए एंगल जो है थीटा ये अगर 180 डिग्री है तो ऐसे केसेस में आपका जो कॉस थीटा हो जाएगा ये हो जाएगा minus one, cos one eighty minus one, और हम लोग ए डॉट बी लिख पाएंगे simply A into B into minus one, so ये हो जाएगा माइनस ए B. तो मान लीजिए इस पे एक छोटा सा एग्जांपल कर लेते हैं। मान लीजिए हमारे पास दो वेक्टर्स दिया है, एक फोर्स दिया है which is 10 newton and it is acting upward on a block. मान लीजिए कोई ब्लॉक है जिस पे ये फोर्स ऊपर की तरफ एक्ट कर रहा है और इसका जो डिस्प्लेसमेंट होता है वो हो जाता है लेट अस से 2 मीटर और ये नीचे की तरफ होता है। तो मान लीजिए इसका जो डिस्प्लेसमेंट है वो नीचे की तरफ है। सो वर्क डन इस तरह से डिफाइन किया जाता है। वर्क डन एक स्केलर क्वांटिटी है और इसे डिफाइन किया जाता है it is dot product of force and displacement. तो इस केस में, इस पर्टिकुलर केस में अगर ये 10 न्यूटन का फोर्स ऊपर लगा है और ये ऑब्जेक्ट अगर नीचे गया 2 मीटर, तो इस पर्टिकुलर केस में वर्क डन कितना होने वाला है? सो वर्क डन होने वाला है F into S into cos of theta. तो आप देख सकते हैं यहाँ पर F और S के बीच में जो थीटा है वो है 180 डिग्री। सो यहाँ पर रिजल्ट अगर हम लोग लिखेंगे तो ये पाएंगे 10 into two into cos of 180, जो कि हो जाएगा कितना, माइनस वन, सो ये हो जाएगा माइनस ट्वेंटी जूल्स। तो ये थर्ड वाला केस हमने यहाँ पर इलस्ट्रेट किया कि किस तरह से हम लोग दो एंटी पैरेलल वेक्टर, जैसे ये यहाँ पर एंटी पैरेलल वेक्टर्स थे उसका डॉट प्रोडक्ट या किसी भी दूसरे वेक्टर्स का डॉट प्रोडक्ट हम लोग निकाल सकते हैं। इसी में आगे बढ़ते हैं और अब हम लोग देखते हैं जैसे हमारे पास यूनिट वेक्टर्स होते हैं I cap, J cap, K cap, इनका डॉट प्रोडक्ट किस तरह से निकाला जाता है। सो, मान लीजिए हमारे पास कोई भी दो वेक्टर हैं ए और बी, तो उनका डॉट प्रोडक्ट होता है simple A into B into cos theta. तो मान लीजिए हमारे पास यूनिट वेक्टर्स हैं, जैसे एक्स डायरेक्शन में होता है आई कैप, तो ये हो गया आई कैप, वाई डायरेक्शन में हो गया जे कैप और जेड डायरेक्शन में हो गया के कैप। तो ये तीन यूनिट वेक्टर हमारे पास हो गए। अब इनके डॉट प्रोडक्ट किस तरह से होंगे, तो बस ये रूल यहाँ पे लगा देते हैं। जैसे I cap into I cap अगर हम लोग करें तो ये क्या हो जाएगा, I cap into I cap, तो इसका मैग्नीट्यूड, आई का मैग्नीट्यूड है वन, उसी तरह से दूसरे आई का मैग्नीट्यूड है वन इंटू दोनों के बीच में angle I cap into I cap, तो ये दोनों पैरेलल हैं तो इनके बीच का एंगल हो जाएगा जीरो और कॉस जीरो अगेन क्या हो जाएगा one. So I cap into I cap करेंगे तो ये वन होगा और ये सारी चीजें किसके साथ होंगी, ये सेम चीजें होंगी किसके साथ, J cap into J cap के साथ, और यही होगा K cap into K cap के साथ। तो ये चीज हमको याद रखनी है कि I डॉट आई या जे डॉट जे या के डॉट के सब बराबर होता है और वो वन के बराबर होता है। इसी तरह से मान लीजिए I डॉट जे अगर हम लोग करने जाएं तो क्या होगा, देखिए I डॉट जे दोनों के बीच में एंगल क्या है 90 degree. So I dot J हो जाएगा वन इंटू वन, क्योंकि I one J one into cos of 90, तो कॉस ऑफ 90 हो जाता है जीरो। सो ये क्वांटिटी पूरी निकल के आ जाएगी zero. So I dot J हमेशा क्या होगा जीरो, और इसी तरह से आप देखेंगे कि J cross J dot K भी जीरो होगा और के डॉट आई भी जीरो होगा, क्योंकि सभी के बीच में एंगल क्या है 90 डिग्री। तो हमें ध्यान रखना है कि I डॉट जे हो चाहे जे डॉट जे डॉट के हो या के डॉट आई हो, सब क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। सो, मान लीजिए हमारे पास कोई इन जनरल इस तरह से आई जे के फॉर्म में इन जनरल दो वेक्टर्स हमको दिए हुए हैं। मान लीजिए हमारे पास दो वेक्टर्स दिए हुए हैं, A X I cap plus plus A Y J cap plus A Z K cap, और इस वेक्टर का डॉट प्रोडक्ट निकालना है हमको किसके साथ, हमको निकालना है इसका dot product let us say B X I cap plus B Y J cap plus B Z K cap, इसके साथ अगर डॉट प्रोडक्ट निकालना है तो देखिए इसका डॉट प्रोडक्ट कैसा होगा, ये बहुत ही स्टैंडर्ड रिजल्ट आने वाला है। देखिए ए एक्स आई कैप को जब डॉट करेंगे किसके साथ, बी एक्स आई के साथ, इसको पूरा आप डिस्ट्रीब्यूट कर सकते हैं। तो जब डिस्ट्रीब्यूट करेंगे तो पहला टर्म आएगा A X I cap dot B X I cap. So A x into B x तो वैसे ही लिखा जाएगा A x into B x, और I cap dot I cap क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा, तो उसे हम लोग छोड़ देते हैं। प्लस अब ये देखिए ए एक्स आई कैप को जब दूसरे वाले term B Y J cap के साथ करेंगे तो A x into B Y तो होगा, लेकिन I dot जे जब होगा तो दोनों क्या हो जाएंगे, दोनों का जो डॉट हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, जीरो, क्योंकि आई और जे के बीच में एंगल क्या है, 90 डिग्री। तो आप देखेंगे आई जे उसी तरह से जीरो हो जाएगा, उसी तरह से आई और के ये भी जीरो हो जाएगा। तो बाकी टर्म मैं इसलिए नहीं लिख रहा हूँ क्योंकि वो सारे टर्म जीरो हो जाएंगे। सिमिलरली अब अगले टर्म में चलते हैं ए वाई जे कैप, इसको जब इन तीनों से मल्टीप्लाई करेंगे तो ए वाई जे जब इस वाले पहले वाले टर्म से मल्टीप्लाई होगा B X I, so A Y J into B X, तो जे और आई का जो डॉट होगा वो अगेन क्या हो जाएगा 90 डिग्री, तो वो अगेन क्या हो जाएगा जीरो, तो इसका भी कोई रिजल्ट हमें नहीं मिलेगा। और फाइनली बचेगा क्या, ए वाई इंटू बी वाई, क्योंकि यहाँ पर जे डॉट जे ये वन हो जाएगा। सो ये रिजल्ट होगा, दूसरा टर्म जो होगा वो होगा A Y into B Y, और बिल्कुल इसी तरह से जो लास्ट वाला टर्म होगा वो हो जाएगा A Z into B Z. तो आप हमेशा देखेंगे कि इस तरह के फॉर्मेट में अगर आपको दो वेक्टर्स दिए हुए हैं और उनका डॉट प्रोडक्ट निकालना है तो हम सिंपली क्या करेंगे, आई वाले जो कोफिशिएंट है उनको आपस में मल्टीप्लाई करके लिख देंगे, जे वाले कोफिशिएंट को आपस में मल्टीप्लाई करके लिख देंगे, और इसी तरह से के वाले जो कोफिशिएंट्स हैं उनको मल्टीप्लाई करके लिख देंगे, और बाकी जो सारे टर्म्स हैं वो ऑटोमेटिकली जीरो हो जाएंगे। तो ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रिजल्ट है जो हमको हमेशा याद रखना है। तो इसी मान लीजिए हम एक छोटा सा एग्जाम्पल करते हैं कि मान लीजिए हमको दो वेक्टर्स दिए हुए हैं, लेट अस से four I, four I plus five J, ये एक वेक्टर दिया है और इसका डॉट प्रोडक्ट करना है लेट अस से three I plus two K, इनका डॉट प्रोडक्ट अगर करना है, सो आई इंटू आई इसका तो मल्टीप्लिकेशन हो जाएगा फोर इंटू थ्री, ये तो हो जाएगा ट्वेल्व। अब इसके अलावा आप देखेंगे इस जे का यहाँ पे कोई पेयर नहीं है तो इसका कोई भी रिजल्ट नहीं आएगा। इसी तरह से इस वाले के का यहाँ पर कोई भी पेयर नहीं है, तो स-, फाइनल रिजल्ट जो हो जाएगा इसका सिंपल क्या हो जाएगा ट्वेल्व यूनिट्स।
आगे बढ़ते हैं और एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज हम लोग डिस्कस करते हैं लास्ट पार्ट में, एंगल बिटवीन टू वेक्टर्स वो हम लोग किस तरह से निकालते हैं। सो डॉट प्रोडक्ट को यूज किया जाता है angle between two vectors find करने के लिए और इस पर बेस्ड क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं। सो, जैसा हमें पहले ही मालूम है कि एक, एक वेक्टर और दूसरा वेक्टर, दो वेक्टर अगर हैं, वेक्टर ए और वेक्टर बी, सो दोनों के बीच का जो डॉट प्रोडक्ट है उसे हमने डिफाइन किया है A dot B and that is equal to A into B into cos theta. तो जस्ट इसी को अगर हम लोग रीअरेंज करें, इसी टर्म को अगर हम, अगर हम लोग रीअरेंज करें तो कॉस थीटा हो जाएगा A dot B divided by A into B. बस इसी प्रॉपर्टी को यूज करना है और हम किसी भी दो वेक्टर के बीच में एंगल निकाल सकते हैं, प्रोवाइडेड ये आई और जे, अ, यूनिट वेक्टर्स के सम के फॉर्म में दिया हो। सो let us से वेक्टर ए जो है वो आपको गिवन है, let us से मान लीजिए एग्जांपल सॉल्व करते हैं इसमें, मान लीजिए वेक्टर ए हमको गिवन है two I plus three J, इसी तरह से मान लीजिए वेक्टर बी गिवन है it is four I plus two J, और हमसे पूछा जाए कि भाई इन दोनों वेक्टर के बीच में एंगल कितना है, तो बस ये वाला फॉर्मूला हम लोग यूज़ कर लेते हैं। और कॉस थीटा हम लोग निकालने के लिए हमको निकालना पड़ेगा क्या, ए डॉट बी और उसके अलावा ए और बी का मैग्नीट्यूड इंडिविजुअली। सो पहले मैं निकाल लेता हूँ ए डॉट बी। तो अगर ए डॉट बी करने जाएँ तो हमको मालूम है हमें क्या करना है, ये जो आई वाले कोफिशिएंट है उनको आपस में मल्टीप्लाई कर देना है, तो ये फोर इंटू टू ये हो जाएगा एट। इसी तरह से जे वाले कोफिशिएंट को मल्टीप्लाई कर दीजिए एक साथ, तो ये हो जाएगा three into two that is six. So ये टर्म आ गया फोर्टीन। और इसी तरह से नीचे ए और बी का मैग्नीट्यूड अगर निकालना है तो ए का जो मैग्नीट्यूड हो जाएगा that will be square root of two square plus three square, so this will become four and nine, ये हो जाएगा अंडर रूट थर्टीन। और इसी तरह से मैग्नीट्यूड ऑफ बी अगर निकालें तो ये होगा स्क्वायर रूट ऑफ फोर का स्क्वायर प्लस टू का स्क्वायर, सो ये हो जाएगा sixteen and four, so that will be under root of twenty. So finally, uh, cos theta की वैल्यू इस फॉर्मूले से हम, हम लोग निकाल सकते हैं। कॉस थीटा क्या होना है, ए डॉट बी, वो हमने निकाल के रखा है fourteen and that divided by A into B, ये दोनों चीजें क्या है, मैग्नीट्यूड्स हैं। सो ए है रूट थर्टीन और बी है रूट ट्वेंटी, सो ये हो जाएगा fourteen upon under root of two sixty, two sixty. तो ये हो जाएगा हमारा फाइनल रिजल्ट, मतलब ये हो जाएगा कॉस थीटा। तो थीटा हम लोग निकाल सकते हैं, theta will be cos inverse of fourteen upon under root of two sixty. So यही, अ, छोटे-छोटे रिजल्ट्स हैं जो हमको याद रखने हैं डॉट प्रोडक्ट में। और ये जो लास्ट में हमने पढ़ा एंगल बिटवीन टू वेक्टर्स, ये one of the most important टॉपिक है जिससे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। इसी में एक दूसरा चीज़ ये होता है कि ऑर्थोगोनलिटी ऑफ वेक्टर, दो वेक्टर्स ऑर्थोगोनल हैं क्या या परपेंडिकुलर टू ईच अदर हैं क्या, वो भी हम लोग चेक कर सकते हैं। उस केस में क्या होगा, जब दोनों वेक्टर परपेंडिकुलर हैं तो आप देखेंगे कि ए डॉट बी क्या हो जाएगा उस केस में, जीरो आ जाएगा। मतलब जैसे यहाँ पे ए डॉट बी 14 आया है तो उसका कुछ एंगल आ रहा होगा, लेकिन अगर ए डॉट बी जीरो आ गया तो यहीं पे हम लोग बोल सकते हैं कि दोनों वेक्टर्स क्या हैं, परपेंडिकुलर, क्योंकि उस केस में आपका कॉस थीटा क्या आने वाला है, जीरो आने वाला है। सो आई होप इस लेक्चर से आपको डॉट प्रोडक्ट के बारे में क्लैरिटी मिली होगी। नेक्स्ट लेक्चर हम लोग डिस्कस करेंगे cross product of two vectors. Thanks for watching.